दोस्तों नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। न्यूज़ क्लिक के कार्यक्रम HafteKiBaat के साथ मैं उर्मिलेश। HafteKiBaat में दोस्तों आज हमारी पहली कहानी है संसद से जुड़ी। अंततः अधीर रंजन चौधरी, कांग्रेस संसदीय दल के नेता लोकसभा में, उन्होंने राष्ट्रपति मुर्मू को राष्ट्रपत्नी कहने वाले अपने बयान पर, अपने संबोधन पर 29 जुलाई को एक पत्र भेजकर महामहिम राष्ट्रपति को उनसे माफी मांग ली है औपचारिक तौर पे। लेकिन smiriti irani जी जो केंद्र में मंत्री हैं, भारतीय जनता पार्टी की नेता हैं, उनका क्या? निर्मला सीतारमन जी और पीयूष गोयल, उनका क्या, जिन्होंने टीवी बाइट्स और अन्य खबरों के जरिए लोगों ने जिन्हें सोनिया गांधी को बेवजह अपमानित करने की कोशिश और उस बुजुर्ग अस्वस्थ महिला के बारे में गलत बयानी करते हुए देखा था। सोनिया गांधी और उनकी पार्टी की विचारधारा के बारे में मैं दसियों कमियां गिना सकता हूं, पर श्रीमती सोनिया गांधी और उनके पुत्र राहुल गांधी के अभद्र, गैरशालीन या बदमिजाज होने का कोई भी उदाहरण देना मुश्किल, बहुत मुश्किल होगा। अपने अब तक के पत्रकारिता जीवन के 40 वर्षों के अनुभव की रोशनी में मैं सोनिया गांधी के बारे में ये दा-, बात दावे के साथ कह सकता हूं। पर उनके बारे में भी ये आरोप लगा दिया इन नेताओं ने कि वो भाजपा की, खासकर महिला नेताओं ने, कि वह भाजपा की कुछ महिला सांसदों की तरफ जिस तरह आगे बढ़ी थी उससे सांसदों को खतरा महसूस हुआ, थ्रेटेंड, वो अंग्रेजी में शब्द यूज किया कि they were, they felt threatened. ये बात भी समझ में नहीं आई कि राष्ट्रपति draupadi murmu के लिए राष्ट्रपत्नी जैसा बेतुका और वाहियात किस्म का संबोधन करने वाले कांग्रेस संसदीय दल के नेता अधीर रंजन चौधरी के सर्वथा अनुचित आचरण के लिए भाजपा के इन सांसदों ने, नेताओं ने अचानक सोनिया गांधी से माफी मांगने की बात क्यों की? क्या, क्या तर्क था उनसे माफी मांगने की बात करने के? क्या किसी भाजपा नेता या सांसद की गलती के लिए प्रधानमंत्री मोदी से इस्तीफे या माफी की मांग करने को वे जायज ठहराएंगे? बहरहाल बीते सप्ताह अधीर रंजन चौधरी और smiriti irani, निर्मला सीतारमन जी की इस संसदीय कथा के बवंडर में विपक्ष ने महंगाई और जीएसटी या गुजरात में कथित जहरीली शराब या मिथाइल अल्कोहल पीने से जो 24 लोगों की, 42 लोगों की जो मौतें हुई, उनका मामला गायब हो गया। विपक्षी सांसदों के 50 घंटे लंबे साझा धरने का राजनीतिक जो असर था वह भी काफी हद तक धुल सा गया।
शायद शायद सत्ता पक्ष का यही मकसद भी था कि देश की जनता के सामने महँगाई और बेरोजगारी जैसे मसले ज्वलंत बनकर न उभरें। लोग संसद और संसद से बाहर की सतही और निरर्थक चर्चाओं के कवरेज से इतने आक्रांत रहें कि उन्हें संसद के अंदर या बाहर उनके अपने मसलों की अनुगूंज ही न सुनाई पड़े। निसंदेह अपने इस राजनीतिक उपक्रम में सत्ता पक्ष को जबरदस्त कामयाबी मिली और विपक्ष फेल किया। इसका श्रेय काफी हद तक अधीर रंजन चौधरी को मिलना चाहिए। पर कांग्रेस पार्टी न जाने क्यों उन्हें इतने सालों से संसदीय दल का नेता बनाए हुए है। HafteKiBaat में इस बार दोस्तों हमारी दूसरी कथा है माननीय सुप्रीम कोर्ट की तीन सदस्यीय बेंच द्वारा 27 जुलाई को दिया वो बड़ा ऐतिहासिक दुर्भाग्यपूर्ण फैसला जिसने ना, नागरिक अधिकारों को बिल्कुल ही कुंद कर दिया है। लेकिन उस पर जाने से पहले दोस्तों मैं आ, ये एक और इसी से जुड़ी खबर ज़रूर आपके सामने रखना चाहता हूँ कि इसी इसी हफ्ते शुक्रवार को शुक्रवार को संभवतः आप देश के जो एक महत्वपूर्ण न्यायाधीश सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया के जस्टिस ए एम खानविलकर साहब, ये आ, इन्होंने ये रिटायर ये हुए और न्यायिक करियर अगर देखा जाए इनका तो एक बहुत ही चर्चित और एक हद तक विवादास्पद भी रहा। इनके न्यायिक कैरियर करियर में सर्वोच्च न्यायालय की राज्य के प्रति ज्यादा तरफदारी के रुझान दिखाई पड़ते हैं। कुछ बहुत महत्वपूर्ण जो फैसले जो बहुत चर्चा में रहे, विवादों में भी रहे जस्टिस खानविलकर के, वो रहे सेंट्रल विस्टा को अप्रूवल जो आ, दिया एक तरह से, आ, क्योंकि जो याचिका थी इसको चुनौती देने वाली उसे खारिज किया गया इन्हीं की बेंच द्वारा। इसके अलावा गुजरात दंगों की जाँच की याचिका जिसमें तिस्ता सीतलवाड़ के विरुद्ध जाँच की बात उल्लिखित थी और उसके तहत कुछ ही घंटे बाद इस जजमेंट के आने के उनको जेल भी हो गई, उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया गुजरात पुलिस द्वारा। और इसके अलावा एक 16 आदिवासी छत्तीसगढ़ के जिनकी मौत हो गई थी, हत्या जिनकी की गई थी, उस मामले में जाँच कराने की हिमांशु कुमार सहित अन्य लोगों, हिमांशु कुमार एक गांधीवादी कार्यकर्ता रहे हैं छत्तीसगढ़ में सक्रिय, उनके सहित कई लोगों ने जो याचिका दायर की थी उस पर भी फैसला जस्टिस खानविलकर की कोर्ट ने दिया था और उसमें 5 लाख रुपए का फाइन हिमांशु कुमार पर लगा और वो याचिका खारिज भी कर दी गई। और जाँच की संभावना के लिए एक तरह से निर्देशित भी किया गया छत्तीसगढ़ सरकार को और संबद्ध एजेंसीज को। इसके अलावा आधार के प्राइवेसी उल्लंघन की जो याचिका थी उसे संबंधित चुनौती देने वाली, उसको भी जस्टिस खानविलकर की जो कोर्ट थी, बेंच थी, उसने खारिज किया। यह भी एक बहुत महत्वपूर्ण चर्चित फैसला रहा। इसके अलावा ताज़ा ताज़ा बिल्कुल हाल का जो फैसला है दोस्तों, वो जस्टिस खान खानविलकर का जो था वो आ, मैं समझता हूँ कि ईडी यानी आ, जो जो आ, आ, प्रवर्तन निदेशालय है उससे संबंधित जो मनी लॉन्ड्रिंग एक्ट 2002 के अधिकारों आ, में जो नागरिक अधिकारों को सीमित करने वाली जो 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 धाराएँ हैं उनको अप्रूव करने का जो एक जजमेंट आया, आ, मैं समझता हूँ जो सबसे आखिर में उन्होंने फैसला दिया वो बहुत महत्वपूर्ण है और हाल ही में वो रिटायर किए गए हैं। अभी आ, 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 बिल्कुल ताज़ा तरीन ये फैसला है और मैं समझता हूँ कि संभवतः 27 जुलाई को, और ये फैसला जो है वो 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 बहुत चर्चा में रहा है। तो दोस्तों ये जो फैसला है माननीय सुप्रीम कोर्ट की तीन सदस्यीय बेंच द्वारा जो दिया गया वो ऐतिहासिक दुर्भाग्य का फैसला भी कह सकते हैं आप इसको, जिसने नागरिक अधिकारों का बिल्कुल ही उनको कुंद किया है और जो न्यायिक मामलों के जानकार हैं वो इसको इसी रूप में पेश कर रहे हैं। बड़ा सेक्शन कोर्ट का ये फैसला ईडी को मिले बेशुमार अधिकारों को संवैधानिक तौर पर जायज़ ठहराता है। इसे पीएमएलए यानी prevention of money laundering act 2002 के तमाम निरंकुश माने जाने वाले संशोधनों को एक तरह से आधार मिल गया है उनके वैध होने का। दोस्तों इस फैसले को पढ़ते समय मुझे बाबा साहब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर का संविधान के बारे में आ, किया गया एक बहुत ही महत्वपूर्ण जो कमेंट है वो याद आया। उन्होंने एक सवाल के जवाब में संविधान के अनुच्छेद 32 को बहुत उल्लेखनीय अनुच्छेद माना था। उन्होंने कहा था कि इस अनुच्छेद को अगर देखा जाए तो ये भारतीय संविधान की आत्मा और हृदय है। उन्होंने कहा कि संविधान का ये जो अनुच्छेद है उनका सबसे पसंदीदा अनुच्छेद है, जिसे ड्राफ्ट करके उन्हें बहुत संतोष हुआ था। उल्लेखनीय है कि पहले ये अनुच्छेद 25 के रूप में प्रारूपित किया गया, जो संविधान में शामिल होकर 32 बना। अनुच्छेद 32 संविधान के मौलिक अधिकारों वाले तीसरे खंड में दोस्तों शामिल है। ये खंड बारहवें अनुच्छेद से शुरू होता है और पैंतीसवें पर खत्म होता है।
इसी खंड के बीच में अनुच्छेद 32 है। आज यही अनुच्छेद अंडर अटैक है, सबकी तरफ से, सत्ता और यहां तक कि न्यायपालिका की तरफ से भी। पहले जानिए कि क्या कहता है यह अनुच्छेद। यह कहता है संवैधानिक उपचारों का अधिकार, यानी राइट टू कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडी। इसमें किसी भी नागरिक को अपने अधिकार की रक्षा के लिए सुप्रीम कोर्ट जाकर उससे संरक्षण मांगने का अधिकार शामिल किया गया है। अनुच्छेद के दूसरे हिस्से में कहा गया है कि सुप्रीम कोर्ट को ऐसे मामलों में बंदी प्रत्यक्षीकरण आदेश या किसी तरह का निर्देश या रिट जानने का, जारी करने का अधिकार शामिल होगा। अनुच्छेद यह भी कहता है कि किसी भी हालत में संविधान के इस अनुच्छेद द्वारा कोर्ट को प्राप्त अधिकार निरस्त नहीं किए जा सकते। संविधान के हिसाब से ये भारत के किसी भी नागरिक का मौलिक अधिकार है। पर आज भारत के, भारत में सारे ऐसे अधिकारों का एक तरह से उनमें कटौती की जा रही है, हो रही है, शासन द्वारा, सरकारों द्वारा। स्वयं बाबा साहब के मनपसंद इस अनुच्छेद की भावना की एक तरह से अनदेखी करके स्वयं उन्हीं के परिवार से संबद्ध एक विद्वान प्रोफेसर आनंद तेलतुंबड़े, वरिष्ठ पत्रकार और मानवाधिकार कार्यकर्ता गौतम नौलखा या युवा स्कॉलर उमर खालिद सहित अनेक लोगों को दोस्तों आज जेल में रखा गया है। इन जैसे लोगों को इस अनुच्छेद के तहत कोई संरक्षण नहीं मिलता। पर दक्षिणपंथी बेहद आक्रामक टीवी एंकर समझे जाने वाले, कहे जाने वाले अर्नब गोस्वामी को इसी अनुच्छेद का संरक्षण मिल जाता है, जिसके तहत वह गिरफ्तारी से बच जाते हैं। सुप्रीम कोर्ट का 27 जुलाई को ईडी आदि के हाल के निरंकुश कदमों को चुनौती देने वाली याचिकाओं पर आया विवादास्पद फैसला भी दोस्तों इस अनुच्छेद की आत्मा को कमजोर करता है, उसे उसे काफी हद तक डाइल्यूट करता है। ये ये ऐसा बहुत सारे न्यायिक मामलों के विशेषज्ञों का मानना है। यानी मनी लॉन्ड्रिंग एक्ट 2002 में शामिल जो बेशु, बेशुमार जो प्रावधान ऐसे शामिल किए गए जो एक तरह से डेमोक्रेटिक राइट्स को नागरिकों के उनको उनको सीमित करते हैं। इसे जस्टिस खानविलकर की अध्यक्षता वाली पीठ, जिसमें दिनेश माहेश्वरी और सी टी रवि कुमार शामिल थे, ने ये फैसला सुनाया। जस्टिस खानविलकर ने रिटायर होने से ऐन पहले ये दोस्तों फैसला सुनाया। जैसा मैं पहले कह चुका हूँ, इससे सरकारी स्तर पर किए कानूनी संशोधनों से ईडी को बेशुमार एक तरह से निरंकुश अधिकारों को संवैधानिक संरक्षण मिल गया है। दोस्तों उल्लेखनीय है कि 2014 से 2019 के बीच ईडी प्रवर्तन निदेशालय ने चार सौ नवासी केसेस फाइल किए थे।
और 2019 से 22 के बीच में अभी तक ईडी ने 2723 केसेज फ़ाइल कर दिए हैं। ज़ाहिर है इनमें ज़्यादातर केसेज असहमत लोग जो हैं या सरकार के राजनीतिक जो प्रतिद्वंदी हैं वही हैं जिन पर ये मामले दर्ज हुए हैं। नए कानून के मुताबिक जेल के बदले बेल के अधिकार का संरक्षण किसी नागरिक को अब नहीं मिलना चाहिए। इसका मतलब अभियुक्त को अपनी बेगुनाही स्वयं साबित करनी होगी। अभियुक्त या उसके वकील को 24 घंटे के अंदर गिरफ्तार व्यक्ति के विरुद्ध दायर ईसीआईआर, एफआईआर का ईडी रूप, माने ईडी की तरफ से जो एक एफआईआर नुमा जो डॉक्यूमेंट होता है उसकी जो कॉपी देना अब ज़रूरी नहीं रह जाएगा। सेवानिवृत्त हो चुके जस्टिस खानविलकर के हाल के ये जो फैसले हैं दोस्तों बेहद विवादास्पद रहे। उन्होंने जिस तरह के आ, मैं समझता हूं कि जो फैसले किए उनको लेकर बहुत सारी चर्चा रही है। जाने माने स्तंभकार प्रताप भानु मेहता ने पीएमएलए से जुड़े ताज़ा फैसले पर इंडियन एक्सप्रेस के अपने कॉलम में कहा कि इस फैसले के बाद सुप्रीम कोर्ट नागरिक अधिकारों के संरक्षण या संरक्षक होने के बजाय उसके लिए बड़ा खतरा बनकर उभरा है। बहुत कड़ी टिप्पणी है ये उन्होंने लिखा है अपनी समझ से। इसी तरह एक अन्य प्रसिद्ध स्तंभकार और कानूनी मामलों के जानकार गौतम भाटिया ने लिखा है कि ऐसे कई फैसलों से एक खास किस्म का न्यायिक दर्शन उभरता है, यानी एक तरह की फिलॉसफी उभरती है जो न्यायपालिका को एग्जीक्यूटिव न्यायपालिका ही नहीं, एग्जीक्यूटिव की न्यायपालिका के रूप में परिवर्तित करता है। तो दोस्तों ये दो न्यायिक मामलों के जानकार विद्वान स्तंभकारों का कमेंट था जो मैंने आखिर में कोट किया। तो इन शब्दों के साथ आज बस इतना ही। नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल।